हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome back to Gravity Circle. क्या हालचाल? और आज हम इक्विलिब्रियम वाले चैप्टर के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। किसी भी प्रकार का टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधे हेडिंग डालेंगे और आज के वीडियो में बात करेंगे रिलेशन बिटवीन। छोटा सा टॉपिक होने वाला है लेकिन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इसके किसी भी लेवल पर, नीट लेवल पर, जेई लेवल पर तो है ही, स्कूल वाले हो सकता है पूछ ले भाई, दिमाग खराब हो जाए उनका। तो relationship between what? Equilibrium constant, reaction quotient and your Gibbs energy. I guess आप लोग Gibbs Energy पढ़कर आ चुके हो, आप लोगों ने Gibbs Energy पढ़ रखी है। तो आज हम लोग इन तीनों के बीच का रिलेशनशिप निकालेंगे। सबसे पहले एक बार Gibbs Energy क्या होती है रिवाइज कर लेते हैं। Gibbs Energy को हम लोग हमेशा डेल्टा जी से लिखते हैं, that is called as change in Gibbs energy is always equal to delta H minus T delta S. अगर आपको ये रिलेशनशिप याद हो, हमने थर्मो में बहुत अच्छे से पढ़ा था, where delta H is your enthalpy और डेल्टा होने की वजह से change, that is your enthalpy change. T बोले तो ਤੁਹਾਡਾ टेम्परेचर, और बल्ले बल्ले पुर, और डेल्टा एस बोले तो आपकी एंट्रोपी चेंज। एंट्रोपी चेंज यानी कि क्या निकालते हैं हम इसके अंदर, degree of randomness, degree of randomness. अब अगर मान लो अगर आपके पास में कोई गैसियस रिएक्शन है तो गैसियस रिएक्शन की अगर रैंडमनेस पॉजिटिव है तो मैं कहूंगा इसकी रैंडमनेस बढ़ रही है, और अगर रैंडमनेस बढ़ रही है तो ये रिएक्शन स्पॉन्टेनिटी को प्रमोट कर रही है। डेल्टा एस जब भी पॉजिटिव होगा हम कहेंगे रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, स्पॉन्टेनिटी को प्रमोट कर रही है। स्पॉन्टेनियस मतलब नेचर में जो अपने आप हो जाए, आपको उसके ऊपर कोई फोर्स, आपको उसके ऊपर कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। जैसे पानी का भाप बन के अपने आप उड़ जाना एक तरीके की स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, गर्म चाय का अपने आप ठंडा हो जाना एक तरीके की स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। तो डेल्टा एच इसका पॉजिटिव होना चाहिए। डेल्टा एच बोले तो व्हाट, your enthalpy. अगर किसी केमिकल रिएक्शन के लिए यूजुअल केसेस में, अगर किसी केमिकल रिएक्शन में अगर यूजुअल केसेस में अगर आपकी इंथैल्पी नेगेटिव होती है, मतलब रिएक्शन कैसी हो जाती है, एक्सोथर्मिक हो जाती है, तो भी हम मान के चलते हैं कि आपकी केमिकल रिएक्शन क्या है, तो भी हम क्या मान के चलते हैं कि आपकी केमिकल रिएक्शन स्पॉन्टेनिटी को प्रमोट कर रही है। क्या ये बात समझ में आ गई आप लोगों को? क्या यहां तक, आई रिपीट, क्या यहां तक किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत? अब जो भी इनकी वैल्यूज हो, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एक जनरल केस बताया है। डिटेल में हम लोगों ने थर्मोडायनेमिक्स में इसमें डिस्कस किया था, हमने अलग-अलग प्रोबेबिलिटीज बनाकर देखी थी कि अगर डेल्टा एस किसी केमिकल रिएक्शन का नेगेटिव है तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तब आपकी इंथैल्पी कितनी ज्यादा नेगेटिव होगी उस पर डिपेंड करेगी डेल्टा जी की वैल्यू। लेकिन हम लोगों को बस एक चीज से मतलब होना चाहिए कि डेल्टा एस पॉजिटिव हो नेगेटिव हो नहीं फर्क पड़ता, डेल्टा एच नेगेटिव हो पॉजिटिव हो नहीं फर्क पड़ता, हमको एक चीज से फर्क पड़ता है, क्या? कि हमारा डेल्टा जी हमेशा नेगेटिव आए। किस चीज से फर्क पड़ता है? That our delta G should always be negative. क्यों? क्योंकि डेल्टा जी क्या करेगा, हमेशा प्रमोट करेगा किसको, स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस को। मतलब कि डेल्टा जी अगर नेगेटिव है तो आपकी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी और पक्का होगी। सिमिलरली अगर आप इस फॉर्मूले से डेल्टा एस, टी और डेल्टा एच की वैल्यू रखते हो और बाय चांस अगर आपकी वैल्यू पॉजिटिव आ जाती है तो आपकी रिएक्शन जो होगी, reaction will become non spontaneous. Reaction क्या बन जाएगी आपकी, नॉन स्पॉन्टेनियस। और हम लोग एक बात और सीख कर आए हैं कि मान लीजिए अगर आपका डेल्टा जी कभी जीरो हो जाता है, मतलब एक ऐसा टेम्परेचर, एक ऐसा टेम्परेचर जिस पर आपका डेल्टा एस और डेल्टा एच की वैल्यू कुछ इस तरीके से हो जाए कि डेल्टा जी पूरा नेगेटिव हो जाए, मतलब now there is no change in delta G, there is no change. इसका मतलब क्या है, रिएक्शंस कहां आ चुकी है, reaction have reached their equilibrium point. Reaction कहां पहुंच चुकी है, रिएक्शन पहुंच चुकी है उसके इक्विलिब्रियम पॉइंट पर। क्या ये बात, क्या ये तीन फंडे, क्या ये तीन फंडे आपको समझ में आ रहे हैं? कोई परेशानी? इधर खड़ा नहीं हो सकता, जरा मेरे ऊपर अमीरों वाली धूप गिर रही है। <laughs> धूप, आ, ये सब जादू का जादू है, मैं जादू का जब धूप मिलती है तो मुझे करता है। आ, समझ में आ रही है बात? कोई दिक्कत मेरे प्यारे बच्चों, कोई परेशानी, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत?
पक्की बात याद करो, हम लोगों ने थर्मोडायनेमिक्स में ग्राफ भी बनाया था, एक इस तरीके का ग्राफ हुआ करता था आपके पास में। ये रिएक्टेंट का साइड था, ये प्रोडक्ट का साइड था। अब यहां पर रिएक्टेंट की शुरू में मात्रा ज्यादा थी और we can say delta G था, धीरे धीरे डेल्टा जी कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ, एक पॉइंट पर आकर ये बिल्कुल कम हो जाता है। यहां पर हम कहते हैं डेल्टा जी जीरो हो गया और यहां से फिर डेल्टा जी बढ़ने लगता है। तो रिएक्टेंट यहां तक, यहां तक, यहां तक, यहां तक और यहां तक लगातार अपने डेल्टा जी को डिक्रीज करता जाता है, डिक्रीज करता जाता है, डिक्रीज करता जाता है और एक पॉइंट पर आकर जीरो हो जाता है। अब यहां से डेल्टा जी की वैल्यू बढ़ रही है, मतलब वो वापस पॉजिटिव की तरफ जा रही है, मतलब वो वापस से पॉजिटिव की तरफ जा रही है, मतलब रिएक्टेंट इस पॉइंट के बाद अब प्रोडक्ट बनाना बंद कर देगा। हाँ, जब आप रिएक्शन को उल्टा करके देखोगे, अब आपका प्रोडक्ट देखो कैसा जा रहा है, जीरो की तरफ, और इस पॉइंट पर आकर आपका प्रोडक्ट भी जीरो हो गया, मतलब ये पॉइंट आपका इक्विलिब्रियम पॉइंट कहलाएगा। ये ग्राफ हमने बहुत डिटेल में Class 11 के चैप्टर नंबर कौन सा 6 जो इसके पहले था थर्मो में बहुत डिटेल में पढ़ा है। चलो जल्दी से ये पॉइंट्स नोट कर लो। क्लियर है प्यारे बच्चों? ये हम अच्छे से सीख कर आ चुके हैं। आप लोगों को अब यहां पर एक ऐसा रिलेशनशिप में सिखाऊंगा जो आपके गिब्स फ्री एनर्जी को हमारे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और reaction quotient से जोड़ेगा। तो प्यारे बच्चों, जो रिलेशनशिप होता है ये होता है delta G is equal to delta G naught plus R T L N Q. Please प्यारे बच्चों, इस रिलेशनशिप को आपको डायरेक्टली याद करना है। Delta G is equal to delta G naught plus R T L N Q, जहां पर डेल्टा जी क्या है, that is change in Gibbs energy, change in Gibbs energy. What is delta G naught? That is standard change, standard change in Gibbs energy. बेटा स्टैंडर्ड और इसमें क्या फर्क है, क्या फर्क है ये डेल्टा जी और डेल्टा जी नॉट में? <clears throat> डेल्टा जी अगर नरेंद्र मोदी इंडिया में निकाले तो इंडिया का नॉर्मल टेम्परेचर तो आप लोग जानते हैं कितना होता है, चलो 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास मान लिया। और अगर ये डेल्टा जी अपना राहुल गांधी गया खत्म, हाँ, इटली में निकाले तो इटली का टेम्परेचर माइनस वन डिग्री सेल्सियस है। तो टेम्परेचर अलग होने की वजह से दोनों के डेल्टा जी की वैल्यू अलग आएगी। और डेल्टा जी निकाल किसका रही है? जो मोदी जी ने चाय बनाई है उसका, चाय के ठंडा होने का, हॉट टी का कूल टी होने का, ये आप लोग इसका डेल्टा जी निकाल रहे हैं। ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, तो इसका डेल्टा जी क्या होगा? मोदी जी को अलग मिलेगा और राहुल गांधी को अलग मिलेगा। समझ में आ रही बात आप लोगों को? और अपने डोनाल्ड ट्रंप का तो और अलग मिलेगा, क्योंकि वो अमेरिका में बैठा और अगर वहां का टेम्परेचर माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस है तो वहां पर अलग वैल्यू मिलेगी। तो ये तीनों कंफ्यूज हो गए, मोदी, राहुल और ट्रंप, कि हम सबकी वैल्यू तो अलग आ रही है, अब ये कैसे हो पाएगा? तो फिर मोदी जी क्या बोलेंगे, मेरा देशवासी एक काम कर, इन सबको 298 केल्विन पर निकाल के देखो, एसी चालू करो, एसी चालू करो, 298 मेंटेन करो, यानी 25 डिग्री। तो मैं भी मेंटेन करूंगा, तू भी मेंटेन कर, और ट्रंप जी आप भी मेंटेन कीजिए। अब तीनों 25 पर निकालेंगे तो तीनों की वैल्यू सेम आएगी। तो ये 25 डिग्री हमने एक स्टैंडर्ड वैल्यू सेट कर ली टेम्परेचर की और प्रेशर की, कि हम जो भी काम करेंगे अब इसी पे करेंगे। समझ रहे हो? समझ में आ रहा है भाई? फंडा क्लियर हो रहा है? तो डेल्टा जी नॉट बोले तो आपकी स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी, एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर पर आप कहीं पर भी दुनिया में निकाल लो, कोई परेशानी नहीं। अब तो आर बोले तो ideal gas constant, ideal gas constant and T is your temperature, ये हम लोग सब जानते हैं। एल एन तो आपका नेचुरल लॉग है, एंड क्यू आपका reaction quotient है, हम लोगों ने कल की क्लास में पढ़ा था। <clears throat> ये reaction quotient है, हम लोगों ने कल की क्लास में इसको देख ही लिया था। तो गाइस अब जब आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखोगे तो हम लोग रिलेशनशिप निकाल रहे हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्यू और Gibbs Energy का, मतलब आपकी reaction should be at equilibrium. तो जब आपकी केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर पहुंच गई प्यारे बच्चों, जब आपकी केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर पहुंच गई तो हम लोग सब जानते हैं कि इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी तो जीरो हो जाता है। <clears throat> भले डेल्टा जी नॉट ना हो पर डेल्टा जी तो जीरो है। अच्छा, फिर कल की क्लास में याद करो मैंने आपको बताया था अगर आप क्यू की वैल्यूज, क्यू कैसे निकाला था आप लोगों ने, आप लोगों ने क्यू एक केमिकल रिएक्शन लो, N moles of A, M moles of B, C moles of C और डी मोल्स ऑफ डी। तो सी की पावर सी, डी की पावर डी, ये आपके प्रोडक्ट हो गए, प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन, उनकी पावर में उनके मोल्स, और नीचे आपके रिएक्टेंट रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन और इनकी पावर में इनके मोल्स। अब जब आप ये कॉन्सेंट्रेशन ले रहे हो प्रोडक्ट का, अगर आप ये इक्विलिब्रियम पोजीशन के अलावा किसी और समय लोगे तब आपको क्यू की वैल्यू मिलेगी, लेकिन अगर आपने इनके कॉन्सेंट्रेशन वो वाले ले लिए जब ये इक्विलिब्रियम पर आ जाते हैं तो जो आपको वैल्यू मिलेगी वो Kc की वैल्यू मिलेगी। तो इक्विलिब्रियम पर Q और Kc बराबर होता है, कल की क्लास में हम लोगों ने सीखा था। फिर हम लोगों ने यह भी सीखा था कि अगर Q की वैल्यू Kc से बड़ी हो गई तो रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, अगर Q की वैल्यू Kc से छोटी है, Q की वैल्यू छोटी है तो फिर रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो अब हम लोगों ने इस चीज का यहां पर इस्तेमाल करा और अब ये वैल्यूज को इक्वेशन में रख दो, तो ये तुम्हारा G हो गया जीरो, डेल्टा जी नॉट अपनी जगह पे, आर टी एल एन, और एल एन की जगह पे अब क्या आ गया आपका के सी। ठीक है प्यारे बच्चों, अब एक काम करो, नेचुरल लॉग को जब आप हटाते हो तो क्या आ जाता है, log base ten multiply by two point three zero three. तो ये इक्वेशन ऐसी हो जाएगी zero is equal to delta G naught plus two point three zero three R T log base ten K C. Delta G यही रहने दो, इस पूरी इक्वेशन को वहां ले जाओ तो डेल्टा जी तो पॉजिटिव रह जाएगा, ये पूरा उठ के उधर चला गया तो हो जाएगा minus two point three zero three R T log base ten K C. अब अगर आपको इस इक्वेशन के अंदर इफ आपसे कोई डेल्टा जी नॉट निकालने को बोलता है तो आप उसको निकाल सकते हो कब, आर और टी की वैल्यू जनरल होगी भाई, आर की वैल्यू मान लो यूनिट किलो जूल पर मोल में चल रही है। क्यों यहां पर यूनिट किलो जूल पर मोल में क्यों चल रही है, क्योंकि तुम्हारे पास में एनर्जी है, गिब्स फ्री एनर्जी। याद करो मैंने आपको इसके पहले एक जगह पर सिखाई थी वैल्यू zero point zero eight three one. वो क्यों सिखाई थी, क्योंकि वहां पर आप लोग प्रेशर पास्कल्स में और बार्स में बात कर रहे थे। जब हम लोग केपी की वैल्यू निकाल रहे थे तब वहां पर यूनिट बार्स में थी, प्रेशर की बात हो रही थी, जब आपको गैसेस का कॉन्सेंट्रेशन ना देते हुए पार्शियल प्रेशर दे दिया था। लेकिन यहां पर डेल्टा जी में किलो जूल पर मोल यूज हो रही है क्योंकि डेल्टा जी एक प्रकार की एनर्जी है। तो यहां पर 8.314 आर की वैल्यू आपको यूज करनी है, ठीक है, 8.314। तो ये वैल्यू हो जाएगी, टी आपको दे दिया जाएगा, और अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है तो आपको डेल्टा जी की वैल्यू मिल जाएगी। तो आप ये भी निकाल सकते हैं इस इक्वेशन से। और अगर आपको केसी की वैल्यू निकालनी है तो भी आपको अगर तब आपको डेल्टा जी दे रखा होगा, delta G naught, R T वगैरह सब दे रखा होगा तो आप निकाल सकते हैं। तो इस फॉर्मूले से आप दो वैल्यूज निकाल सकते हैं। पहली वैल्यू तो आप डेल्टा जी की निकाल सकते हो और दूसरी वैल्यू आप किसकी निकाल सकते हो, केसी की। देखो मैं बताता हूं केसी कैसे निकालोगे। लॉग बेस टेन केसी यहां रहने दो <clears throat> is equal to Delta G naught is equal to <clears throat> ये पूरा नीचे डिवीजन में चला जाना चाहिए, तो ये हो जाएगा डेल्टा जी नॉट माइनस ऊपर आ जाएगा क्योंकि ये माइनस डिवीजन में जाएगा तो ऊपर चले आएगा, और ये हो जाएगा 2.303 आर टी। तो ये फॉर्मूला भी आप लगा सकते हो Kc निकालने के लिए। अभी मैं फॉर्मूला आपको लगवाऊंगा, <clears throat> अभी मैं एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन करवा देता हूं, आपको चीज क्लियर हो जाएगी, बट पहले जरा दोनों फॉर्मूले ध्यान से देख लो। और ये लॉग का एंटी लॉग लेना भी बता दूंगा। एंटी लॉग लेने के लिए, लॉग को एंटी लॉग में कन्वर्ट करने के लिए <clears throat> बहुत अच्छा वीडियो बनाया है मैंने, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ सेशन 2021 की प्लेलिस्ट देखना। <clears throat> अ, या यूट्यूब पर ऊपर टाइप करना log and anti log by Gravity Circle, log and anti log by Gravity Circle, बहुत प्यारा वीडियो है, <clears throat> बिल्कुल बेसिक से समझाएगा आपको। वो क्या समझाएगा मैं ही समझाऊंगा। चलो जल्दी नोट करो इसको, <clears throat> ठीक है। कोई परेशानी मेरे बच्चों किसी भी तरीके की? चलो अब इस फॉर्मूले के बेसिस पर हम कुछ प्रेडिक्शन करेंगे। आपने इस इक्वेशन के अंदर डेल्टा जी नॉट इसलिए लिया ताकि आप पता कर सकें कि आपकी केमिकल रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है या नहीं। मतलब जो आपकी केमिकल रिएक्शन EQUILIBRIUM पर पहुंच रही है वो EQUILIBRIUM तक स्पॉन्टेनियसली पहुंची, अपने आप पहुंची, या उसको हमको पहुंचाना पड़ेगा। तो अगर आप देखो, इफ आपका डेल्टा जी नॉट नेगेटिव है, अगर आपका डेल्टा जी नॉट नेगेटिव है तो यहां पर आप एक माइनस वैल्यू रखोगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। सो आपका ओवरऑल, आपका ओवरऑल ये जो वैल्यू है it becomes positive. So overall minus delta G naught upon R T upon 2.303 R T, it becomes positive. अगर आप डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव रख दोगे तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये डिवाइडेड बाई ये ओवरऑल अब आपकी वैल्यू पॉजिटिव हो गई। समझ में आ रही बात? और जब ये वैल्यू पूरी पॉजिटिव हो जाएगी स्पेसिफिकली डेल्टा जी, तो लॉग बेस 10 Kc और डेल्टा जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, <clears throat> डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और पॉजिटिव है। पॉजिटिव का मतलब क्या हो जाएगा कि आपका जो लॉग बेस 10 Kc है इसकी वैल्यू नो डाउट 1 से 0 से बड़ी हो जाएगी, क्योंकि अगर इसकी वैल्यू 0 से छोटी होती तो माइनस में होती, <clears throat> काय में होती, माइनस में। लेकिन जब आपका डेल्टा जी नेगेटिव हो गया तो ये पूरी वैल्यू आपकी जब पॉजिटिव हो गई तो आपका Kc भी तो पॉजिटिव होगा। फॉर एग्जाम्पल आपके डेल्टा जी की आपको वैल्यू दे रखी है minus one point five into ten to the power two, तो minus minus one point five into ten to the power two, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो it will become plus one point five into ten to the power two. समझ रहे हो बात को? तो ओवरऑल आपके Kc की वैल्यू तो पॉजिटिव होना तय है, और जब आपके Kc की वैल्यू जीरो से बड़ी होगी देयरफॉर आपकी रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस। तो देखो इस चीज में आपके दो केस इजीली सॉल्व हो रहे हैं। पहला भाई जब जब डेल्टा जी नेगेटिव हुआ है रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हुई है, ये बात हम थर्मो में पढ़ के आए हैं। जब आपने इस फॉर्मूले में डेल्टा जी की नेगेटिव वैल्यू रखी तो नेगेटिव नेगेटिव कट के पॉजिटिव हो गया, और हमने देखा कि Kc की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी, हम लोगों ने ये पढ़ा है ना, Kc is directly proportional to the active concentration of product raise to their power x। तो जितना ज्यादा Kc का वैल्यू होगा प्रोडक्ट उतना ज्यादा होगा, और जितना ज्यादा प्रोडक्ट होगा मतलब रिएक्शन उतनी ज्यादा फॉरवर्ड रिएक्शन में जा रही है, <clears throat> मतलब रिएक्शन उतनी ज्यादा स्पॉन्टेनियस है। कॉन्सेप्ट लगाओ बेटा, कॉन्सेप्ट लगाने की जरूरत है, रटना कुछ भी नहीं है। बेसिकली इसमें बस आपको कॉन्सेप्ट लगाना है बहुत आराम से। फॉर्मूले में डेल्टा जी नेगेटिव रख दो, Kc अपने आप पॉजिटिव हो जाएगा। पॉजिटिव हुआ मतलब जीरो से बड़ा हो गया, भाई Kc की अब ओवरऑल वैल्यू तो तुमको पॉजिटिव ही मिलेगी ना, मतलब रिएक्शन क्या हो गई, स्पॉन्टेनियस हो गई। समझ रहे हो? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, समझ गए? जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर हम लोग दूसरा केस पढ़ के देखेंगे। ले लिया स्क्रीनशॉट? चलो ग्रेट। अब सेकेंड केस में अगर आपका डेल्टा जी पॉजिटिव हो गया <clears throat> तब यहां पर आप एक पॉजिटिव वैल्यू रखोगे तो पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव रहेगा, तो आपका माइनस डेल्टा जी नॉट वाली जो पूरी वैल्यू रहेगी ये यहां पर ओवरऑल क्या हो जाएगी, नेगेटिव। भाई यहां तो नेगेटिव साइन है ही, यहां तो नेगेटिव साइन है ही, अंदर अगर आप पॉजिटिव वैल्यू रख के मल्टीप्लाई भी कर दोगे तो नेगेटिव होगा। अब आप इसको कितना भी इसको डिवाइड कर लो, ओवरऑल नेगेटिव साइन अपनी जगह से नहीं हटेगा। और अगर नेगेटिव वैल्यू है मतलब वो डेफिनेटली जीरो से छोटी है। भाई अगर जीरो से वैल्यू बड़ी होगी तो पॉजिटिव होगी, जीरो से छोटी होगी तो नेगेटिव होगी। अब अगर Kc की वैल्यू नेगेटिव में आ गई मतलब Kc की वैल्यू तो बहुत कम हो गई, और हम लोग सब जानते हैं Kc is directly proportional to product, मतलब प्रोडक्ट की वैल्यू कम हो गई, मतलब रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रही है। याद करो Kc की वैल्यू कैसे निकालते थे, <clears throat> प्रोडक्ट के नंबर ऑफ मोल्स की पावर में उसकी आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय दूसरा प्रोडक्ट उसकी पावर में उसके number of moles divided by reactant उसकी पावर में उसके मोल्स।
लाइकवाइज तो रिएक्टेंट सॉरी प्रोडक्ट और Kc सब एक लाइन में, मतलब ये सब बराबर है, ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेंगे, ये घटेगा तो ये घटेंगे, और ये इनवर्स में है, रिएक्टेंट और Kc इनवर्स में है, ये बढ़ा तो ये घटा, ये घटा तो ये बढ़ा। तो हमने यहां पर क्लियरली देख लिया कि अगर तुम्हारे Kc की वैल्यू नेगेटिव हो रही है, यानी जीरो से छोटी हो रही है, मतलब नो डाउट तुम्हारा प्रोडक्ट की मात्रा भी गिर रही है, मतलब रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, मतलब रिएक्शन अब कैसी हो गई, नॉन स्पॉन्टेनियस। कैसी हो गई, नॉन स्पॉन्टेनियस। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक एनसीईआरटी का क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, एक एनसीईआरटी का अच्छा बढ़िया क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लाल लो, ठीक है भाई, बहुत इजी है, फालतू बकवास चाहिए ही नहीं मेरे को, बहुत आराम से हो जाएगा, ठीक है। बस आप लोगों को थोड़ा सा थर्मोडायनेमिक्स का कॉन्सेप्ट इसमें आएगा, और वो मैंने आपसे थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाते वक्त भी ये बात कही थी कि मेरे लाडलो इसको ठीक से पढ़ लो, जिसने पढ़ा उसके मजे, जिसने नहीं पढ़ा उसके भी मजे। क्यों भाई, जो टेंशन ही नहीं लेगा उसको क्या टेंशन। चलो तुम्हारी बुक में एक क्वेश्चन है, प्रॉब्लम 7.10 है ये, delta G naught of phosphorylation, phosphorylation of glucose. ओह नाम तो ऐसा देते हैं कि जात का बेदा मारूं, इनकी वाट लगाऊं सालों की, नाम तो ऐसा देता है ये साल है, मेरा भाई घबरा जाता भाई, साइन कर दो भाई। Of glycolysis is 13.8 kilo joule per mole. Find Kc at 298 kelvins. 298 kelvins. यहां पर मैं तुमको बता देता हूं, क्योंकि देखो किलो जूल पर मोल में बात चल रही है, तो यहां पर 8.314 जूल पर मोल पर केल्विन, आपको आर की वैल्यू यूज करनी पड़ेगी, ठीक है। अब कुछ कैलकुलेटर का इस्तेमाल करेंगे और इस क्वेश्चन को फोड़ के रख देंगे। देख लो प्यारे बच्चों, ये फॉर्मूला लगेगा Kc की वैल्यू निकालने को, कह रहा है ये, तो बस ये वैल्यू रख दो। कैसे रखोगे देखो, तो log base 10 Kc is equal to minus, इसकी वैल्यू कितनी है, 13.8। अब एक बात समझो, इस फॉर्मूले में नीचे तुमको आर रखना है और आर की वैल्यू जूल में दे रखी है, ये किलो जूल में है, तो या तो इस जूल को किलो जूल में ले जाओ तो इसको ten to the power minus three से मल्टीप्लाई करो, या इस किलो जूल को जूल में ले जाओ तो एक किलो में हजार, तो इसको हजार से मल्टीप्लाई कर दो, यानी ten to the power three से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये भी काय में बदल जाएगा, जूल पर मोल में। कितना आसान हो गया बेटा, यूनिट्स का खेल है, आंसर तभी आएगा जब यूनिट्स में ध्यान लगाओगे। अगर तुम्हारा ध्यान रिंकी पिंकी चिंकी में है, मोना शोना में है, तुम्हारे बाबू ने थाना थाया कि नहीं उसमें है, तो फिर बेटा तुम्हारी तो वाट है। किलो जूल को मैंने जूल में कन्वर्ट कर दिया, joule per mole per kelvin into 298 kelvin. अब देखो केल्विन केल्विन की मौत हो गई, हो गई मौत, पर मोल पर मोल की भी मौत हो गई, जूल जूल की भी मौत हो गई। क्या बात कर रहे हो यार, मजा आया कि नहीं बोलो। ये हो जाएगा minus one three eight double zero. अब इस पूरे को ससुरे को मैं काट देता हूं। देखो अपन करते हैं मल्टीप्लाई फटाफट तरीके से, धनाधन धनाधन मल्टीप्लाई करते हैं। 2.303 धनाधन मल्टीप्लाई बाय धन धनाधन धन धनाधन धन धनाधन धन धनाधन 8.314 करेंगे गोल, ये हो जाएगा 5705.84। अब इस ससुरे को माइनस कर देते, डिवाइड कर देते, 13800 डिवाइडेड बाय ससुरा 5705, तो इट बिकम्स ससुरा माइनस टू पॉइंट फोर वन। वाह, तो मेरे लाडलो मेरे गुलगुलो, तुम्हारी लॉग बेस 10 केसी की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू पॉइंट वन फोर। तो यहां लिख लेते हैं लॉग बेस 10 के सी माइनस टू पॉइंट फोर वन। लेकिन ये वैल्यू लॉग बेस 10 के सी की है, हमको तो केसी की वैल्यू चाहिए। अब केसी की वैल्यू लेने के लिए मुझे लेना पड़ेगा एंटी लॉग। मुझे क्या लेना पड़ेगा, एंटी लॉग। अब देखो एंटी लॉग कैसे लेते हैं मैं सिखाता हूं। Log base 10 Kc is equal to, जब भी इसका एंटी लॉग लेना हो तो आप इस वैल्यू को दो पार्ट में तोड़ दो, इस वैल्यू को दो पार्ट में तोड़ दो और ऐसे तोड़ो कि ये वैल्यू बन जाए। तो यहां पर मैंने लिया minus three plus zero point five nine. अगर मैं इन दोनों को सम करूंगा तो माइनस टू पॉइंट फोर वन बन जाएगा। ठीक है, तो यहां पर मैंने क्या ले लिया, minus three plus zero point five nine.
ठीक है, अब ये माइनस थ्री आया कैसे? तो बेटा मेरे पास में प्रॉपर्टी होती है लॉग की, लॉग बेस टेन ए की power B, log base ten A की पावर बी, और ये कैसे बनता है? ये बनता है बी लॉग बेस टेन ए। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अब अगर ए की जगह मैं ले लूं टेन, लॉग बेस टेन टेन, और अगर मैं ले लूं टेन की पावर माइनस थ्री, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, देखो बी इधर आ जाएगा तो जाएगा minus three log base ten ten. और बेटा लॉग बेस टेन की वैल्यू होती है वन, लॉग बेस टेन टेन की वैल्यू होती है वन, तो minus three multiply by one ये हो गया माइनस थ्री। तो जो तुमको माइनस थ्री वैल्यू दिख रही है ये मैं कुछ ऐसी लिख सकता हूं, क्योंकि जो माइनस थ्री वैल्यू आई है ये इस प्रॉपर्टी से आई होगी लॉग की। फर्दर सॉल्व करते करते ये यहां आ गई। सो देयरफॉर मैं इसको कैसे लिख सकता हूं, मैं इसको लिख सकता हूं log base ten K C is equal to, ये हो जाएगा लॉग बेस टेन टेन की पावर माइनस थ्री प्लस, अब बेटा जीरो पॉइंट फाइव नाइन। अब अगर आप लॉग की वैल्यूज चेक करो, अगर आप लॉग की वैल्यूज चेक करो तो लॉग की वैल्यू, जैसे लॉग वन की वैल्यू क्या होती है जीरो, फिर उसके बाद वैल्यू बढ़ती है। तो जब आप लॉग की वैल्यूज चेक करोगे तो लॉग थ्री और लॉग फोर के बीच में 0.59 पड़ता है। लॉग थ्री से लेकर लॉग फोर के बीच में कहीं ये वैल्यू पड़ती है, आप बिल्कुल इसको गूगल कर सकते हो। तो मैं कहता हूं कि ये वैल्यू लॉग 3.8 की है। अगर आपको डाउट होता है तो आप इन दोनों के बीच का 3.5 लेकर भी आगे कैरी आगे कर सकते हो, क्योंकि लॉग थ्री की वैल्यू अलग होती है, लॉग फोर की वैल्यू अलग होती है। बात समझ रहे हो मेरी प्यारे बच्चों, समझ रहे हो? तो क्या होगा, इसकी वैल्यू 0.47 दिख रही है, इसकी वैल्यू 0.60 दिख रही है। तो देखो आपको चाहिए 0.59, तो 0.47 लॉग थ्री की वैल्यू है, 0.60 लॉग फोर की वैल्यू। तो यानी ये जो आपको 0.59 चाहिए, ये बेसिकली देखो ये 0.60 है, ये 0.59 यानी बहुत क्लोज होनी चाहिए 0.4 के, आई मीन लॉग फोर के, क्योंकि लॉग फोर इज 0.60 और ये 0.59, तो ये लॉग फोर के बहुत नजदीक होनी चाहिए। तो अपन इसको 3.8 मान लेते हैं। तो ये हो जाएगा लॉग बेस टेन 3.8। समझ गए बात को, क्या हुआ ये लॉग बेस टेन 3.8 क्यों लिखा मैंने, समझ गए? हटाएं इसको, लिखें, चलो शाबाश।
मैं इसको एक काम करता हूं, आपको इधर वापस से लिख देता हूं ये चीज, माइनस थ्री इधर आ जाएगा, यानी जो बी है ये आगे आ जाएगा, लॉग बेस टेन, टेन यहाँ रह जाएगा। लॉग बेस टेन की वैल्यू वन होती है, इसकी वैल्यू वन होती है तो ये वन हो जाएगा, तो ये माइनस थ्री हो जाएगा। तो माइनस थ्री मैंने, ये जो माइनस थ्री मुझे मिला था इसको मैंने लॉग बेस टेन में कन्वर्ट कर लिया, ये वैल्यू मुझे डायरेक्टली थ्री पॉइंट एट मिल रही है, मैंने इसको ऐसा कन्वर्ट कर लिया। अब लॉग बेस टेन कॉमन निकाल लो, लॉग बेस टेन है ना। अब बेसिकली हमको इसको एंटी लॉग लिखना चाहिए क्योंकि हम यहां पर एंटी लॉग ले रहे हैं, इसको एंटी लॉग लिख लो, एंटी लॉग केसी, क्योंकि हम एंटी लॉग ले रहे हैं, ये जो फॉर्मूले लगा रहे हैं एंटी लॉग के हैं। तो यहां पर थ्री पॉइंट एट आगे ले लो, into ten to the power three common ले लो, लॉग बेस टेन कॉमन ले लिया, लॉग बेस टेन और एंटी लॉग कट जाएगा और बस बचेगा K C three point eight into ten to the power minus three. प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन सॉल्व। मैं आप लोगों को इस वीडियो में मेरे वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री वाले वीडियो की जो लॉग एंटी लॉग है उसकी लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप जरूर एक बार वो वीडियो देख लेना क्योंकि इस वीडियो के बिना मजा नहीं आएगा, उस वीडियो के बिना काम नहीं होगा। तो ये हो गई गाइज आपके relationship between Kc Q and Gibbs energy की बात खत्म। यहां पर हमारा ये टॉपिक भी खत्म होता है। इस प्रकार आपको क्वेश्चन करने पड़ सकते हैं। अब अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे what are the factors that are affecting equilibrium, बड़ा टॉपिक है और तुम्हारा लगभग लगभग 50 से 60% चैप्टर खत्म। फिर ionic equilibrium स्टार्ट हो जाएगा, उसमें एसिड्स वगैरह की बात करेंगे और चैप्टर खत्म। मतलब आप मान के चलो इस मंथ के पहले पहले, इनफैक्ट इस वीक में या अगले वीक में हम चैप्टर निपटा लेंगे, फिर चलेंगे रेडॉक्स की तरफ। चलो तो फटाफट इसको नोट कर लो, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a great day लाडलो।